आज हम बनाएंगे अंडा मसाला की ढाबा स्टाइल रेसिपी, जो कि बहुत आसान है बनाने में। इसकी थिक ग्रेवी के लिए हम इस्तेमाल कर रहे हैं नारियल का, जो कि इसे बहुत ही अलग और अच्छा टेस्ट देती है। इस ग्रेवी के साथ आप चिकन, मटन या फिर पनीर को भी ट्राई कर सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लगेगी। इसे मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से बताया है, जिससे कि आसानी से आप इसे फॉलो कर पाएंगे। तो रेसिपी को पूरा ज़रूर देखिए, पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 6 अंडों को उबाल के ले लिया है। सबसे पहले इन्हें मैरिनेट कर लेंगे। बेसिक मैरिनेशन है मिर्च, नमक और थोड़ी सी हल्दी पाउडर के साथ। इन्हें हमें शैलो फ्राई करना है, तो इसके लिए यहाँ पे थोड़े से मसालों के साथ इसे मिक्स कर लीजिए। मसाले की कोटिंग आ जाए अंडों के ऊपर, बस इतना ही मिक्स करना है। तो इसे साइड कर देते हैं। अब एक मसाला पेस्ट बनाएंगे, जिसके लिए यहाँ पे ग्राइंड जार में मैंने 2 छोटी चम्मच कोरिएंडर सीड, 1 छोटी चम्मच ज़ीरा, 7 से 8 कली लहसुन का, 1 इंच टुकड़ा अदरक का, 4 हरी इलायची और इसके साथ यहाँ पे 1/4 कप नारियल डाल देंगे। फ्रेश कोकोनट इस्तेमाल कीजिएगा, अच्छा टेस्ट करेगी। स्किन को रिमूव कर दीजिए, इसके ब्राउन स्किन को, और यहाँ पे पानी के साथ इसे अच्छी तरह से पेस्ट बना के तैयार कर लीजिए। ये देखिए इसका टेक्सचर। अब एक मिक्सिंग बाउल में 4 टेबलस्पून दही को अच्छी तरह से बीट कर लेंगे। ऐड करेंगे इसमें आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर, 1 छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और 1 टेबलस्पून कसूरी मेथी। सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। अगर आपको लाल मिर्च ज़्यादा पसंद है तो यहाँ पे लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। इस पेस्ट को भी मिक्स करने के बाद साइड कर देंगे। तो बनाने के लिए यहाँ पे एक कढ़ाई में 5 टेबलस्पून तेल गरम किया है मैंने। सबसे पहले अंडों को शैलो फ्राई करेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई के बीच रखिए। अंडे डालने के बाद इसे लगातार चलाते रहिए। आप देखेंगे अच्छा सा क्रस्ट आ जाएगा इनके ऊपर। बस इतना ही हमें इसे फ्राई करना है। तो ये देखिए बहुत ही अच्छा क्रस्ट आ चुका है। तो सबको बाहर निकाल लेते हैं। अगर आपको ज़्यादा फ्राइड अंडे पसंद हो तो ज़्यादा फ्राई कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने फ्राई कर लिया है। अब सेम पैन में हम ग्रेवी बनाएंगे। तो यहाँ पे ऐड किया है आधा छोटी चम्मच ज़ीरा और 2 हरी मिर्च को मैंने फाइनली चॉप करके यहाँ पे ऐड कर दिया है। थोड़ा सा भून लेते हैं, जीरा चटक जाए तेल में और इतने में मिर्च भी भुन जाएगी। अब डालेंगे यहाँ पे हम आधा कप बारीक कटा हुआ प्याज। एक मीडियम साइज़ के प्याज को फाइनली चॉप करके ऐड कर दीजिए। गैस का फ्लेम मीडियम रखिए। प्याज को हल्का सा गुलाबी होने तक ही हमें भूनना है। इस प्रोसेस में हार्डली आपको 1.5 से 2 मिनट का ही समय लगेगा। तो यहाँ पे देखिए प्याज का कलर अच्छा चेंज हो चुका है। तो अब इस स्टेज पे हम इसमें मसाला पेस्ट ऐड कर देंगे जो हमने बना के रखा था पहले। तो यहाँ पे ऐड कर देते हैं इसे। तो इस मसाला पेस्ट से बहुत ही अच्छा यूनिक सा टेस्ट आता है इस ग्रेवी में। तो यहाँ पे पहले एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए, फिर कवर करके हम इसे पकाएंगे लगभग 5 से 6 मिनट के लिए। तो यहाँ पे कवर कर देते हैं और गैस का फ्लेम पूरी तरह से लो रखिए। तो यहाँ पे 5 मिनट हो चुका है, कवर हटा के एक बार मिक्स कर लेते हैं।
तो मसाले का जो कच्चा फ्लेवर है वो थोड़ा सा ख़त्म हो जाता है कवर करने के बाद। तो यहाँ पे मिलाने के बाद अब दूसरा मसाला पेस्ट जो हमने बना के रखा था दही के साथ, वो भी हम ऐड कर देंगे। गैस का फ्लेम पूरी तरह से लो रखिए। लो फ्लेम पे ही हम मसालों को अच्छी तरह से भूनेंगे। तो एक बार इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और मिलाने के बाद हमें इसे फिर से कवर करना है लगभग 5 से 6 मिनट के लिए लो फ्लेम पे। तो यहाँ पे देखिए इसमें से तेल अलग हो चुका है। तो थोड़ा सा जो मॉइस्चर दिख रहा है उसे हम कम करेंगे। तो इसे मीडियम फ्लेम पे कुछ देर तक भूनिए और लगभग 1 से 1.5 मिनट भूनने के बाद अब बारी आती है इसमें नमक ऐड करने की। स्वाद के अनुसार डालिए। मैंने आधा छोटी चम्मच नमक ऐड की है। नमक डालने के बाद इसे फिर से 1 मिनट के लिए और भूनिए। तो यहाँ पे मसाले को भूनते हुए लगभग 2 मिनट हो चुका है। आप देख सकते हैं तेल पूरी तरह से अलग हो चुका है और टेक्सचर देखिए मसाले का काफ़ी स्मूथ है। तो मसाले को भूनने में आपको कम से कम 10 से 12 मिनट का समय लगेगा। तो अब बारी आती है इसमें पानी ऐड करने की। तो जितनी ग्रेवी चाहिए उसके अकॉर्डिंग पानी ऐड कीजिए। मैंने 1 कप पानी डाला है क्योंकि थिक ग्रेवी बना रही हूँ मैं, जो अंडों के ऊपर बिल्कुल लिपटी रहेगी। तो यहाँ पे अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लिया है। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई के बीच रखिए ताकि इसमें जल्दी से बॉयल आ जाए। तो यहाँ पे देखिए उबाल आ चुका है। तो अंडों को ऐड करेंगे। उससे पहले हमें अंडों में इस तरह से कट लगाना है। बिल्कुल हल्के हाथों से स्किन को बस कट लगाइए। इससे ये होगा कि ग्रेवी का पूरा फ्लेवर अंडों के भीतर तक आएगा। तो एक की कोई भी ग्रेवी वाली आप रेसिपी बनाते हैं तो अंडों को ऐड करने से पहले इस तरह से उसमें कट ज़रूर लगाइएगा। आप देखेंगे ग्रेवी का फ्लेवर अंदर तक मिलेगा आपको। तो यहाँ पे सारे अंडों में मैंने बिल्कुल हल्के हाथों से कट लगाना है, योक तक नहीं जाना है आपको। अब यहाँ पे अंडे डालने के बाद एक बार बस हल्के हाथों से मिक्स कर लीजिए। गैस का फ्लेम यहाँ पे मीडियम कर दीजिए। इसे कवर कर दीजिए लगभग 6 से 7 मिनट के लिए। अच्छी तरह से ये उबलेंगे और पूरी तरह से अंडों के भीतर फ्लेवर आएगा। यहाँ पे देखिए हमारी रेसिपी बिल्कुल तैयार है। बिल्कुल 7 से 8 मिनट तक मैंने इसे कवर करके छोड़ा था और इस तरह से इसका टेक्सचर आएगा। बिल्कुल ग्रेवी कोटिंग रहती है अंडों के ऊपर। तो बहुत ही लाजवाब रेसिपी है, ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत पसंद आने वाली है। तो इस रेसिपी को ट्राई कीजिए, अगर अच्छी लगे तो इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। रेसिपी का इंग्रेडिएंट्स लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से चेक कर सकते हैं। तब तक के लिए stay healthy, stay blessed and thank you for watching.